अपनी क्लास 11 बचा लो मेरे प्यारे अभी वक्त है कि सर मेरी क्लास 11 बरबाद हो गई सर कोई स्ट्रटजी दीजिए तो आज से ही मैं स्ट्रटजी देना सुरू कर रहा हूं मतलब अपनी स्लेबस को कवर करना सुरू करे डि पीपी लगाना सुरू करे टाइम देना सुरू करे तब जाकर ये कार करम होगा सर आप जानते नहीं हो, अभी चीन तपाक दुमदुम चल ला है सर दिमाग में, वो चलता तो सर मुझे अच्छा लगता है, वो अहट टमाटर बड़े मज़दार बड़ा अच्छा लगता है सर मुझे, क्या आप रगड़ने हो गड़ने एक बास ले करते हो, फ्रस्टेट कर पिरेगा नालायक प्राणी, इसलिए तो मैं बार बार कहता हूँ कि आधी भी रहे चट चुकी, कुछ भाग गए मैदान से, तू टिका है अगर तो जीत के ही जाएगा, ये लिखा है स्रिष्ट के सम्विधान से, एक ऐसी बातचीत आपके साथ करनी है, जो आज की डेट मे आपके लिए सबसे ज़ादा जरूरी है, सबसे ज़ादा रेलेवन्ट है, वो बातचीत है, एक बार दुभारा सुनियेगा, आज कल हो क्या रहा है, हमारे पास ना एक क्या कहिंगे एक्सक्यू चल रहा होता है, जैसे जैसे ये दिसंबर के दिन आने सुरू होते हैं, बच् प्यार से पूरी बात दुबारा में बोलने वाला हूँ, सुनिएगा, तो एक काम की बात आप के लिए करने वाला हूँ, वो काम की बात ये है कि अपनी class element बचा लो मेरे प्यारे, अभी वक्त है, अभी इतना वक्त है कि जिससे आपका element बहुत मजबूत हो सकता है, अच्छा खासा practice कर सकते हो, और आप उसमें महारत हासिल कर सकते हो, जो आपका वक्त बाकी है, उसी में ये कारकरम संभव है, तो अभी वक्त है, बाद में रोना सुरू होगा, जैसे जैसे दिसंबर, जन्वरी और फर्वरी का फेज आएगा, उसमें जादा तर लोग ये लिखने वा ताकि बाद में ये रोना ना मचे भाई मुझे पता है कि ये दवा सब के काम की नहीं ये सब को बरदास नहीं होगी कुछी लोग बरदास कर पाएंगे और ये आपको भी पता है ये competition का जवाना है एक बहुत बड़ी भीन है बहुत बड़ी race भागती IIT का examination तुम्हारे selection के लिए है ऐसा नहीं तुम्हें reject करके कुछ लोगों को select करने का examination है अगर इसमें आना है तो इसके हिसाब से सोच डबलब करनी पड़ेगी no doubt मैं ये कहता हूँ कि भाई साब अब है competition तो मानना पड़ता है इंडिया है क्या करोगे इतनी ज़्यादा population है छाटना ही एक option बचता है एक अच्छे college का option ज़्यादा हमारे पास है ही नहीं no doubt मैं ये मानता हूँ IIT के नंबर बढ़े है triple IIT के बहुत नंबर बढ़े है NIT के नंबर बढ़े है seat तो बढ़ रही है लगाता कुछ कर ले तेरा 12 खराब होगा फिर वहां नहीं बचा पाएगा सर ऐसा मत बोलिए हम तो टल्थ पढ़ने में सोच रहे थे अरे बुद्धू अभी समझा रहा हूं इसलिए जब बरबाद हो जाएगी तब भी कुछ बताऊंगा सिंपल सी बात यह है कि अभी समझा रहा हूं समझ ले ही रहूं सुनना ध्यान से कई बच्चे क्या सोच रहे है सर बड़ा कठिन काम है मैं तो यह जब बोज उठा रहा हूं न यह सलेबस का मुझसे उठी नहीं रहा है आज यह बच्चा हमसे यह बातचीत कर रहा है लेकिन ध्यान रखे अगले वीक कोशिस करनी है उसको क्या करनी है अगले वीक थोड़ी और कोशिस करनी है कि जो यह चौकोर दिखा है थोड़ा थोड़ा गोला बनना सुरू हो मतलब अपनी स्लेबस को कवर करना सुरू करे डिपीपी लगाना सुरू करे टाइम देना सुरू करे संडे को यूटिलाइज करे बारा बारा घंटे तब जाकर ये कारक्रम होगा अच्छा नेक्स्ट वीक से लेकर नेक्स्ट मन तक आपको कोशिस करनी है और जादा कि जो आपने इधर सोचा है उसी को मल्टिपल टाइम पढ़कर कई बार पढ़कर नई चीजों को सीखते हुए आगे बढ़ना है नेक्स्ट मन तक ये करेक्टर लाना है तब जाकर कहीं एक साल में अपने आपको इस योग्य पाएंगे कि ये जो प्रॉबलम हुआ करती थी ये सिलेबस ये निपट पाएगी और आप इसको देखे धडले से उड़ा पाएंगे ये तब पॉसिबल है जब आप लगातार लगे हूँ हाँ आज सिलेबस भारी है ये सिर्फ तुम्हारे लिए सकते नहीं है ये सब के लिए सकते है सब को तकलीफ आज है क्योंकि आप इसे ट्रांजिशन फेज में निकल कर उपर आएं अभी टेंथ पड़ रहे थे अब टेंथ का पूरा एक एक किताब यहाँ चैप्टर बन जाता है तो नो डाउट आज तकलीफ हो सकती है मैं कह रहा हूँ ऐसी तकलीफ होना नॉर्मल सी बात है कोई बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन लगातार रगड़ते हुए रहने से ये भाई सहाब गोला बन पाएंगे मतलब कोल मिला के स्लेबस पर काम अभी से जादा करना पड़ेगा विश्वासमान सायद ये संटेंज तुभे आज अच्छा ना लगे कल तुझे बहुत अच्छा लगेगा तु मुझे याद करता फिरेगा कोई था जो बचा रहा था कब जब अगस्त चल रहा था कोई था जो ये कह रहा था अगस्त में कि अगर बच जाएगा तो छे महीने तेरे पास होंगे सीखने का अब अगली बात सुन थोड़ा स्टैट्स पर बात कर लेते हैं द्यान दीना भाया ये लाइन तो मैं बोल चुका हूँ मैंने क्या बोला कि competition एक race की तरह है भागना हमारी मजबूरी है क्या करोगे इंडिया में ऐसा है मजबूरी है और हमें उसकी तरह भागना पड़ता है तो no doubt जैसा competition डिमांड करता हमें supply उसी तरीके से देनी पड़ती है और सोच हमें उसी तरीके के बनानी पड़ेगी नहीं तो race से अपने आप हट जाओगे इसलिए तो मैं बार-बार कहता हूँ कि आधी भीर है चट चुकी कुछ भाग गए मैदान से तू टिका है अगर तो जीत के ही जाएगा ये लिखा है स्रिष्ट के सम्विधान से मतलब ये nature खुद कह रहा है कि अगर तू लगातार लगा हुआ है तो तेरा जीत संभव है कोई रोक नहीं सकता कोई रोक नहीं सकता मैं तुझे दुबारा कह रहा हूँ IITs 23 हो चुकी है NITs बढ़ चुकी है IIITs बढ़ चुकी है एक अच्छा कॉलेज पाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कब जिसके अंदर ये करेक्टर होगा लगातार लगा है जीत जाएगा मैं कहा रहा हूँ नोर्स बनाओ अच्छे जब डीपी को क्वेशन स्वार करो प्रीवेस येर क्वेशन करो बहुत कुछ मत कर पाओ तो सिर्फ यहीं तक मॉडियूल नहीं लग पारा फ्रस्टेशन ओर यह नहीं है टाइम रुप जाओ ठमो आसा अराम करो थोड़ा केवल और केवल ये काम करो सर ये केवल नहीं है ये बहुत कटिन काम है यस बॉस आपने जंग अपने हिस्से में बड़ी चुनी है तो आपको तकलीफें आएंगी ना आपने चुना है ना ये जंग किसने चुना था कि मैं आज यहां खड़ा हूँ मेरे को यहां जाना है ये तुमने चुना है ना भाई यह चुना है तो यह ट्रांजीशन के लिए जो एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए वो चाहिए वो नेचर डिमांड करता है कोई तरीका नहीं है कोई तरीका नहीं है अरे सर अभी छोड़ देते हैं अभी पिक्चर देख लेंगे सर अरे सर अभी नेट्प्लिक्स करेंगे सर अ बड़े मज़तार बड़ा अच्छा लगता है यह क्या आप रगड़ने बात करते हो अच्छा जी तो ऐसे जो लोग है उनसे कहूंगा यह वीडियो छोड़कर अभी निकल लो उनकी जरूत नहीं यह मैं उनके लिए बात कर रहा हूं जो यह सोच कर आएं है कि तकलीफें जेलना पड़ता है तब ही आप एक जगह जाकर सेट होते हो एक लेवल आता है हाँ उसके बाद भी आएगा उस लेवल के बाद बड़ी लेवल की चीज़ें आएंगी 45% जेई सलेबस क्लास लेवन्त के अंदर है क्या आप किसी एक ऐसे मैदान का जिसका 45% आपके द्वारा रेस्ट्रिक्टेड एरिया है आपके लिए बिना उसमें खड़े हुए क्या आप कोई गेम जीत पाएंगे क्या कोई गेम जीत पाएंगे सिर्फ और सिर्फ इस 55% को तुमने तयार भी कर दिया तो भाई साब कोई गेम नहीं जीत पाओगे अरे इधर जाना पड़ेगा फुटबॉल खेला है जीमन में कभी देखा हो तो अगर ढख देगा तू इधर जाने ही नहीं देगा पानी बर जेई की प्रिफरेशन अगर एक बिल्डिंग है तो उस बिल्डिंग में जो नीचे इंटे लगी है ना ये इंटे क्लास 11 का स्लेबस है इसके अंदर पढ़ाया हुआ क्यमिकल बॉंडिंग प्रियॉडिक टेबल सिमिलरली एटॉमिक स्ट्रॉक्चर सिमिलरली मोल कॉंसेप अगर मैं ये बाते कहूं तो ये बाते कह सकता हूं कि ये सारी क्या है एकदम बेसिक बाते और बिना इसके सीखे ना आज तक कोई क्लास 12 पढ़ा सका ना कोई पढ़ा पाएगा ऐसा नहीं हमारे अंदर कमियरे बुद्धू तुझे सीखना पढ़ेगा यही सच्चाई है त तेरा सेलेक्शन नहीं होगा दुख मुझे भी होगा अरे तेरा होगा मुझे लाग गुना खुसी मिलेगी जब तो रजल्ट चलेबरेशन के दिन मिलेगा बाद में कभी मिलेगा कि सर आप से पढ़ा था आप मस्त पढ़ाते हो सर पूरा समझ में आता है यह कहानी ये सब् अप्रिशेशन सुनकर हमें भी लगता है कि हम जीवन में कुछ सही कर रही है तो भैया मैं अपने खून को सही तरीके से चलाते रहने के लिए यह अप्रिशेशन खुद चाहता हूं तुमसे ही चाहता हूं लेकिन चाहता हूं कि तुम्हारा पहले सलेक्शन हो तू इस योग यह हो कि तु यहां पर यह सारी चीजें करने के लिए तया रगड जरूरी नहीं रहे आसान नहीं है और अगर कोई बच्चा यह सूद रहे सर मैं तो गरीब हूं मैं तो दिक्कत में हूं जहां तु खड़ा है उससे कई किलोमेटर पीछे से चल के आया हूं मैं रहां रोज कहानियों कितना बता नहीं सकता सिंपली इतना माले कि जिस भी जिस भी कंडिशन में तु खड़ा है उससे पीछे खड़ाता हो चल के यहां तक पहुंचाओ खुद के भरोसे खुद से महनत करके ठीक तो ऐसा तुम भी करोगे तुम कर पाओगे हर साल कहानिया निकलती होप पत्थे का सेलेक्शन हो सकता है क्योंकि वह जुनुन पैदा करके बैठा है और तुम्हारे नहीं हो सकता क्योंकि तुम रील चला रहे हो रियल लाइफ में जीना सुरु करो रील से नहीं होगा कार करम अगर करना ही है तो रील बनाने वाला बनना कम से कम कोई creator बन तब भी म अगर आपको confident feel करना है class 11 के बाद 12 में तो बिश्वास मानों ये बहुत जादा जरूरी अब दूसरी एक चीज जो अभी से बोलूँगा उसका ध्यान रखना क्या time frame ये है time period बताता हूं क्या है time period यहाँ पे आज हम खड़े हैं आज हम खड़े हैं अगस्त में मैं सीधा लेकर चलता हूं तुम्हें यहाँ पर और ये बीतेगा कितना जल्दी तुझे पता भी नहीं चलेगा बहुत जल्दी ये वक्त गुजरेगा और जब ये वक्त गुजरेगा धान देना मैं दुवारा यहाँ लिख रहा हूं जब ते काम किया और मैं कम से कम ये कहता हूं कि आनलाइन चार सालों में ये बात लाखों को बताता हूं कुछ फॉलो करते हूंगे और उनके सेलेक्शन होते हैं और मैं बार बार ये बोलता हूं कि ये है ये है असली पीरियड ये है असली पीरियड क्या है भाईया जो कोई भी यूज करता है इसको मैं बोलता हूँ प्रतिग्याँ डेज क्या बोलता हूँ प्रतिग्याँ डेज ये प्रतिग्याँ आपको complete करने वाले डेज ये नहीं कि सर मैं तो इसमें प्रतिग्याँ लूँगा मैं एक पेज निकालूँगा उस पर लिखूंगा नहीं रहे प्रतिक्या आज लेनी है complete इसके बीच में करना और क्या करना है यह टाइम तेरे बैक लॉग क्लियर करने का है तेरे जैए मेंस के सारे क्वेशन अटेम्ट करने का है तीसरी सबसे बड़ी चीज जैए एडवांस लेवल के 11 के क्वेशन को लगाने का सही वक्त सही टाइम यह होता है यह साथ दिन तरी किसमत बदल सकते हैं कब बदलेंगा जी जब तु खुद मेहनत करेगा यह तीन चीज़े इध्यान रखियो बैक लॉग क्लियर करना जही मेंस के सारे क्वेशन लगाना एडवांस लेवल के क्वेशन को अटेम्ट करना और प्रिवेशन को लगाना तो भया जी अरजुन सुन्ध्यान से ड्रॉपर में मत मिल जईयो क्या करेगा यही मास्टर मिलेगा पढ़ाते हुए कॉंसर्ट तो मैंने पहले भी बढ़ा रख्योंगे फिर पढ़ेगा कि अरे नहीं सर वहां दुवारा पढ़ लेगा अभी सीख ले अभी वक्त है तो अ आज काम करता हूं और लगातार कुछ नए प्रोजेट पर भी काम करता रहता हूं पैरलली क्यों कि मुझे एवरेज इंसान बनने से तकलीफ है तुझे बनना है कि नहीं बनना वह तो डिसाइड गरेगा जिंदगी तेरी मेरा काम था एक द्रोना चारिका एक जो भी मैं कार करने के लिए तेरे को जुनून पैदा करना पड़ता है सबकी आउकात नहीं है इस रेस में भागना फटके फ्लावर हो जाती खोपड़ी अगर आया है तो करते हैं कोसिस कोसिस करते है और एक बात और जब यह लगे कि लोड बहुत जादा है प्लीज दो दिन मत पढ़ा कर दो दिन का बैक लॉग बना दे कोई दिक्कत नहीं सांती ले पूरा उस दिन कुछ मत का हग यह काम रोज नहीं करना है लेकिन जब लगे कि तीन चार महीने मने बहुत रगड दिया है अब मुझे तोड़ा फ्यूल की कमी पढ़ रही दो दिन मत पढ़ा कर संडे गंटे की नीद लो एक सेकंड उससे कम मत करना वैसे मैं साड़े शे गंटे बोलता हूं साथ गंटे की कंप्लीट नीद होनी जरूरी है यह मसीन काम ही ऐसे करती है चलिए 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 आज की बादचेत यहीं पर समेट देते हैं तो पैरे प्यारे ध्यान कि देख तुझे क्या समझाया था मैंने और तुम मिलोगे यह कहते हुए कि सर मैं बचा नहीं पाया क्लास लिए बरबाद हुगा